Hello students, welcome again to learn with Yatiman. माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा नया सिलेबस जो है वो जारी कर दिया गया है। तो लेवल टू वाले जो बच्चे कक्षा छः से आठवीं तक का एग्जाम देंगे reet का, तो उनको नया सिलेबस जो है वो मालूम होना चाहिए, क्योंकि नए सिलेबस के अंतर्गत बहुत सारी चीजें नई ऐड कर दी गई हैं। और वो जो राजस्थान का जीके नया ऐड किया जाएगा और वो कहाँ-कहाँ ऐड किया गया है, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि यदि आपको सिलेबस का जानकारी नहीं है तो आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से नहीं कर पाएँगे। तो इसके लिए ज़रूरी होता है स्टार्टिंग से एंड तक वीडियो को देखना और सिलेबस को अच्छे से समझना। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे साइकोलॉजी की, बाल विकास की, कि बाल विकास के अंदर क्या कुछ नया ऐड किया गया है। देखिए, बाल विकास जो है लेवल टू के विद्यार्थी, चाहे वो साइंस के हों चाहे SST के हों, तो सभी के लिए तीस मार्क्स का साइकोलॉजी पूछा जाता है बाल विकास के अंतर्गत। और यहाँ आपका ज़्यादा चेंजमेंट नहीं किया गया है, बस यूनिट जो है वो आपकी चेंज हुई है। जो यहाँ पर फर्स्ट यूनिट बाल विकास थी और सेकंड यूनिट जो है वो अधिगम की थी, उसे उठाकर इन्होंने फोर्थ यूनिट कर दी है, यानी चौथी यूनिट जो है वो आपकी अधिगम की कर दी है। इसके अलावा सिलेबस वही है जो कि आपका पहले था। तो यहाँ पर बस आपको यही जानना जरूरी है कि आपका जो सिलेबस है उसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो बिल्कुल पुराना जो सिलेबस के अकॉर्डिंग आप तैयारी कर रहे थे तो बिल्कुल वैसे ही करिए। यदि आप चैनल से पढ़ाई कर रहे हैं, चैनल पर बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने ही साइकोलॉजी समझाई है, तो वहाँ आप बिल्कुल topic wise, unit wise, syllabus के अकॉर्डिंग वहाँ पर आप कर सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट यूनिट है बाल विकास, जिसमें वृद्धि और विकास की संकल्पना पढ़नी है आपको। उस, इसके अलावा विकास को प्रभावित करने वाले कारक, अधिगम से उनका संबंध, वंशानुक्रम और वातावरण की भूमिका। हर जो यूनिट है वो आपकी कितने मार्क्स की होगी, सिक्स मार्क्स की होगी। सेकेंड यूनिट व्यक्तिगत विभिन्नताएँ, व्यक्तित्व और बुद्धि, ये तीनों आपको पढ़नी होगी। उसके बाद है विविध अधिगमकर्ताओं की समझ, जिसमें प्रतिभाशाली बालक, सृजनशील बालक, पिछड़े बालक, जो भी विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उन सब के बारे में पढ़ना होगा। अधिगम में आने वाली जो प्रॉब्लम है वो पढ़नी होगी, जो कि हम देखते हैं डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, है ना, तो ये सब कुछ आपको यहाँ पढ़नी होगी। नेक्स्ट जो है इसी में टॉपिक जो है समायोजन की संकल्पना, तरीके और समायोजन में शिक्षक की क्या भूमिका रहती है। उसके बाद जो फोर्थ यूनिट, जो कि पहले सेकंड यूनिट थी, जिसमें लर्निंग करते हैं, लर्निंग को प्रभावित करने वाले कारक, ये सब आपको पढ़ने हैं। ये सभी सिद्धांत जो हैं, जो जितने भी व्यवहारवादी सिद्धांत थे, गेस्टाल्टवाद, संज्ञानवाद, निर्मितवाद, सब कुछ हम चैनल पर कर चुके हैं। यदि आप वहां से कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से प्रॉपर वाइज यूनिट जो है वो मिलती है। उसके बाद आपका जो एक टॉपिक रह गया है अभिप्रेरणा, बस यही बाकी है और आपका ये जो यूनिट है वो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। नेक्स्ट लास्ट जो है जिसमें शिक्षण विधियाँ पढ़ते हैं, उसमें आप एनसीएफ 2005, आकलन मापन मूल्यांकन, सतत मूल्यांकन, उपलब्धि परीक्षण, क्रियात्मक अनुसंधान, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 जिसमें शिक्षकों की क्या रोल है, तो ये सब कुछ साइकोलॉजी के अंदर पढ़ना होता है। साइकोलॉजी का syllabus इतना ज़्यादा नहीं है यदि आप प्रॉपर वाइज जो है वो पढ़ रहे हैं, क्योंकि एक बार समझना होता है और आप 30 में से 28 या 29 नंबर जो है वो आराम से ला सकते हैं। अब हम बात करेंगे SST वाले विद्यार्थी की वहाँ सामाजिक अध्ययन में आपके नए syllabus के अंतर्गत राजस्थान का ज्योग्राफी के अंदर, पॉलिटी के अंदर और आपके हिस्ट्री के अंदर नया क्या ऐड हुआ है, क्योंकि syllabus को देखकर ही आप लोग तैयारी करेंगे। अब देखिए सामाजिक अध्ययन की जो तैयारी कर रहे हैं विद्यार्थी, तो उनके 60 मार्क्स का आपका पेपर में पूछा जाएगा, क्या नया ऐड हुआ है, इस पर हम बात करेंगे। देखिए सबसे पहली यूनिट है भारतीय सभ्यता, संस्कृति और समाज, जिसमें बिल्कुल स्पष्ट रूप से अब दे दिया गया है कि आपको नया क्या मिलता है। यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति, ये पुराने syllabus के अकॉर्डिंग ही है। जैन और बौद्ध धर्म जो है वो इन्होंने यह मेंशन कर दिया है, जो कि पहले नहीं था, ठीक है। तो जैन और बौद्ध धर्म के बारे में आपको बहुत अच्छे से पढ़ना होगा। और महाजनपद काल जो है वो टॉपिक जो है वो आपकी फर्स्ट यूनिट होती है। इसके अलावा पहले 12 यूनिट थी, तो अब वो 13 यूनिट कर दी गई है। तो SST के विद्यार्थियों के लिए तो syllabus जो है वो बिल्कुल नया हो जाता है, लेकिन जो rbse की बुक से तैयारी कर रहे थे हम लोग, जहां पर हमने हिस्ट्री और पॉलिटी कंप्लीट कर ली थी, तो उन बच्चों को इतना ज़्यादा फायदा मिलेगा यहाँ पर जब आप syllabus को अच्छे से देखेंगे, क्योंकि बिल्कुल चैप्टर जो हमने पढ़े थे छठी से लेकर दसवीं क्लास तक की पुस्तकों से, तो बिल्कुल चैप्टर जो है वो ही उठाकर यहाँ पर एज इट इज दे दिए गए हैं। और जिन बच्चों को कंफ्यूजन था कि rbse की बुक से पढ़ना है या एनसीईआरटी की, तो देखिए syllabus के बिल्कुल अंत में आपको ये चीज भी स्पष्ट हो जाएगी, क्योंकि वहां बिल्कुल इन्होंने दे दिया गया है कि आपको पढ़ाई जो है वो कौन सी बुक से करनी थी, न्यू एनसीईआरटी से या rbse के। तो अंत में हम इस पर भी बात करने वाले हैं। सेकंड है मौर्य और गुप्त साम्राज्य और गुप्तोत्तर काल। तो यहाँ यहाँ पर राजनीतिक इतिहास, प्रशासन, भारतीय संस्कृति के प्रति योगदान और भारत 600 से 1000 ईस्वी और बृहत्तर भारत। बृहत्तर भारत का टॉपिक जो है वो यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से दे दिया गया है, क्योंकि इससे पहले जो syllabus देखा था हमने वहां पर बृहत्तर भारत जो है वो टॉपिक नहीं दिया था। तो शायद सातवीं क्लास में और नौवीं क्लास में हमने बृहत्तर भारत का चैप्टर जो है वो rbse की बुक से भी किया था। यदि आपने बिल्कुल नहीं किया है तो देखिएगा क्वेश्चन आंसर सीरीज से आप, आपको इतना अच्छा फायदा होगा, इतना फायदा होगा आपको एग्जाम में कि वहां आपको क्वेश्चन उसी तरीके से देखने को मिलेंगे। थर्ड यूनिट है मध्यकाल और आधुनिक काल। इसमें देखिए सेकंड यूनिट जो है मौर्य और गुप्त साम्राज्य और गुप्तोत्तर काल, तो यहाँ पर एक चीज और है, और वो चीज क्या है कि यहाँ पर आपको सबसे ज्यादा इनका जो प्रशासन है, इनकी जो राजनीतिक व्यवस्था थी, यहाँ आपको बहुत अच्छे तरीके से तैयार करना होगा। मध्यकाल और आधुनिक काल, इसमें भक्ति और सूफी आंदोलन बिल्कुल स्पष्ट दे दिया गया है, मुगल राजपूत संबंध और वो मुगल प्रशासन। देखिए प्रशासन पर जोर इसलिए देती हूँ, यहाँ से प्रश्न जो है वो आते ही हैं। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, भारतीय अर्थव्यवस्था पर ब्रिटिश प्रभाव, पुनर्जागरण, सामाजिक सुधार, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस, बिल्कुल इसी तरीके से हम लोगों ने तैयारी भी की हुई है। भारतीय संविधान और लोकतंत्र, अब ये पॉलिटी में देखिए क्या नया ऐड हुआ है, भारतीय संविधान का निर्माण और विशेषताएं। सबसे पहले क्या था, जब पिछले सिलेबस की बात करें तो वहां पर था कि लोकतंत्र जो था वो सबसे पहला टॉपिक था, लेकिन यहाँ पर भारतीय संविधान का निर्माण और विशेषताएं ये आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद है उद्देशिका, ये हम लोगों ने की थी, मूल अधिकार मूल कर्तव्य, सामाजिक न्याय, बाल अधिकार और बाल संरक्षण, लोकतंत्र में निर्वाचन और मतदाता जागरूकता। बिल्कुल इन्होंने इसी तरीके से जो भी बुक हैं, जो राज्य सरकार ने छठी से दसवीं तक जो आरबीएसई की बुक चलाई हुई है, वहीं से टॉपिक जो है बुक में से ही उठाकर दे दिए गए हैं। तो आपको बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है छठवीं से दसवीं तक आपकी पुस्तकों को पढ़ना। नेक्स्ट है सरकार, जिसमें संसद, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद, उच्चतम न्यायालय, राज्य सरकार, पंचायती राज और नगरीय स्वशासन। यहाँ पर क्या लिखा है कि राजस्थान के विशेष संदर्भ में, तो पंचायती राज तो आप करते हैं तो राजस्थान के संदर्भ में तो आपको करना ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर राजस्थान के अकॉर्डिंग यहाँ पर पंचायती राज व्यवस्था से प्रश्न जो है वो लगभग पूछा ही जाएगा। नेक्स्ट आता है यहाँ से ज्योग्राफी का। अब ज्योग्राफी में देखिए सबसे पहले अक्षांश और देशांतर, जो कि पहले सिलेबस में ऐड नहीं था, लेकिन अब इसको ऐड कर दिया गया है। पृथ्वी की गतियां, तो सर ने आपको ज्योग्राफी पढ़ाई थी जिसमें अक्षांश, देशांतर, पृथ्वी की गतियां बिल्कुल ग्लोब पर आपको अच्छे से समझाया भी गया है। तो बिल्कुल वही बुक पढ़िएगा जिससे कि आपको फायदा हो। वायु दाब और पवने, चक्रवात, प्रतिचक्रवात, सूर्य और चंद्र ग्रहण, पृथ्वी के मुख्य जलवायु, कटिबंध, जैव मंडल, क्योंकि वायुमंडल, स्थल मंडल ये पिछले सिलेबस जो था वहां पर था, लेकिन यहाँ पर केवल जैव मंडल जो है वो रह गया है। वायुमंडल और जल मंडल ये सब कुछ यहाँ पर नहीं आया, लेकिन आपको सब कुछ पढ़ना ही होता है। सर ने जो जो चैप्टर कराए हैं बिल्कुल स्टार्टिंग से एंड तक आपको चलना है यदि आपको एग्जाम क्रैक करना है। उसके बाद है भारत का भूगोल और संसाधन। इसमें भू, जो भूगोल है भारत का, तो वहाँ बिल्कुल मानचित्र से भू आकृति, खनिज परिवहन, कृषि, मिट्टी, ठीक है, ये सब कुछ पढ़ना होगा। राजस्थान के संदर्भ में आपको पूरा यही पढ़ना होगा जिस तरीके से भारत का पढ़ना होगा। तो बिल्कुल सर जो ज्योग्राफी करा रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग यदि आप चलेंगे तो आपका सिलेबस जो है वो भी कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट है देखिए राजस्थान का इतिहास, यहाँ पर आपको राजस्थान कल्चर मिलता है। प्राचीन सभ्यताएं और जनपद, जिसे हमने किया था राजस्थान के प्रमुख राजवंशों का इतिहास। अब यहाँ पर आपको राजवंश जो है वो बिल्कुल अलग से पढ़ने होंगे, जिसमें चौहान राजवंश और मेवाड़ मारवाड़ के जो राजवंश, जो भी राजा हुए थे, वो सब इतिहास जो है वो आपको पढ़ना होगा। अठारह सत्तावन की क्रांति जो राजस्थान के संदर्भ में है वो भी पढ़नी होगी। जनजातीय और किसान आंदोलन, राजस्थान का एकीकरण। तो यदि जो बच्चे हमारे साथ में आरबीएससी की जो बुक कर रहे थे रेगुलर, तो उन लोगों के लिए तो इतना ज़्यादा नया नहीं है, लेकिन जिन लोगों ने बिल्कुल नहीं बुक उठाकर देखी है आरबीएससी की, उन लोगों के लिए बिल्कुल नया ही है। उनको राजस्थान की जो आरबीएससी की जो बुक है उन्हीं को पढ़ना चाहिए, छठवीं क्लास से लेकर दसवीं क्लास तक की। राजस्थान की कला और संस्कृति, यहाँ पूरा कल्चर जो है वो आ जाता है, जिसमें मेले, त्योहार, लोक कलाएं, लोक देवता, लोक नाट्य, वाद्य यंत्र, हस्तकला, वेशभूषा, सभी कुछ पढ़ना होगा। अब देखिए नया क्या ऐड है, नया ये देखिए बीमा और बैंकिंग प्रणाली, बीमा, बैंक के प्रकार, भारतीय रिजर्व, ये बिल्कुल दो तीन पेजों का ही होगा और बहुत ही ईजी है। यानी जो इकोनॉमिक्स है वहां से भी कुछ आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। उसके बाद शिक्षा शास्त्रीय मुद्दे, जिसमें शिक्षण विधियां जो हैं वो मैंने कंप्लीट करवा दी है और उसका कंप्लीट वीडियो, जिसमें एक ही वीडियो के अंदर आपकी ये पूरी यूनिट एक साथ जो है वो डाल दी जाएगी, जिससे कि आपको और भी अधिक फायदा हो सके। अब देखिए अंतिम में आप ये चीज पढ़ लीजिए कि बहुविकल्प प्रश्नों का मापदंड छठी से आठवीं तक के राज्य सरकार द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम एवं शैक्षणिक सत्र 2019-20 की जो प्रचलित पाठ्य पुस्तक है उन्हीं का आधार, उन्हीं पर एग्जाम आपका तैयार किया जाएगा। इसका मतलब ये है कि 2019-20 में भी आपकी आरबीएससी की बुक ही चल रही थी, न्यू एनसीईआरटी की नहीं चल रही थी उस वक्त। तो हम जो कर रहे थे आरबीएससी की बुक्स वो बिल्कुल ठीक थी हमारे लिए और उसी के पैटर्न पर आपका एग्जाम तैयार किया जाएगा। इसीलिए बार-बार मैंने जो कहा था वही आपको देखने को भी मिलेगा कि आरबीएससी की बुक जो है वही आपको तैयार करनी है। और इसके अलावा हिंदी भाषा और अंग्रेजी भाषा, तो सिलेबस जो है वो वही है जो कि आपका पुराना था, वहां पर कुछ भी चेंजमेंट नहीं है। यानी साइकोलॉजी, हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज आपका सिलेबस वही है। सामाजिक अध्ययन के सिलेबस में बहुत ज़्यादा बदलाव हुआ है, तो आप इसको आराम से देखिएगा और बुक्स जो है वो पढ़ना भी स्टार्ट कर दीजिएगा। तो इसी तरीके से मिलते हैं। Thank you.